नमस्कार मित्रांनो, हेलो गाइस, कैसे हो? सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम मल्टीपल रिकॉर्ड्स को एक साथ एंटर कर सकते हैं, insert कर सकते हैं टेबल के अंदर with single insert statement. So without wasting any more time let's get started. So guys, this is Prasad and welcome to PMGURU. So basically पिछले वीडियो में हमने insert के बारे में काफ़ी कुछ बातें कर ली, जो आपको पता होनी ज़रूरी है वो भी देख ली, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि कैसे हम मल्टीपल रिकॉर्ड्स को एक साथ insert कर सकते हैं विथ सिंगल insert statement, ठीक है। तो you can insert multiple records with single insert statement in SQL, मतलब कि हाँ ये पॉसिबल है, मल्टीपल रिकॉर्ड्स आप एक ही insert statement की मदद से कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको हर बार insert statement आगे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए चलते हैं नीचे, देखो इसका सिंटैक्स देखते हैं। ओके यार, सिंटैक्स को मारो गोली, चलते डायरेक्टली और देखते हैं इसका एग्जाम्पल, तभी आपको चीज़ें ज़्यादा आसानी के साथ समझ में आएंगी, ठीक है। तो चलते हैं माई में, ठीक है। देखो यहाँ पे हमारे पास एम्प्लॉयज नाम का टेबल है, ओके। एक बार इसको रन करके देख लेते हैं, इससे पहले मुझे इस वाली क्वेरी को रन करना होगा। ओके, अब देख लेते हैं कि एम्प्लॉयज टेबल में कौन कौन से रिकॉर्ड्स मौजूद है, ठीक है। ये फेचिंग आ रहा है, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे रिकॉर्ड्स मौजूद है, ठीक है। ओके, तो मुझे क्या करना है कि इस टेबल में ये तीन रिकॉर्ड्स को भी insert करना है, ठीक है। ये मैं कैसे कर सकता हूँ, ये मैं अलग अलग insert statement की मदद से भी कर सकता हूँ, ठीक है। ये पहले insert statement अंकुश वाले रिकॉर्ड को insert करेगा, दूसरा insert statement संकेत वाले रिकॉर्ड को insert करेगा और तीसरा insert statement आदित्य वाले रिकॉर्ड को insert कर रहा होगा। बट क्या मुझे हर बार अलग अलग insert statement लिखने की ज़रूरत है? तो इसका जवाब है नहीं। अब ये तीनों रिकॉर्ड्स एक साथ insert कर सकते हो टेबल में, इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही insert statement की ज़रूरत पड़ेगी। अब कैसे होगा, तो सबसे पहले मैं आता हूँ नीचे, मैं यहाँ पे करता हूँ insert statement का यूज़, insert इनटू और उसके बाद टेबल का नाम जो है हमारे पास एम्प्लॉय, एम्प्लॉयज़, उसके बाद आते हैं नीचे और मैं यहाँ पे डालता हूँ वैल्यूज़ कीवर्ड, ओके। उसके बाद इन ब्रैकेट मुझे जो कोई भी रिकॉर्ड डालना है वो मैं डाल सकता हूँ, ठीक है। बट आपको तो पता है कि मैं बहुत ज़्यादा आलसी हूँ, तो मैं क्या करने वाला हूँ, इसी रिकॉर्ड को कॉपी करने वाला हूँ, ठीक है। ओके, कॉपी और पेस्ट, ओके। अब अगर मैं डायरेक्टली इसी क्वेरी को फायर करूँगा तो क्या होगा, सिंपली अंकुश वाला रिकॉर्ड insert हो जाएगा। बट हमें क्या करना है कि एक साथ मल्टीपल रिकॉर्ड्स को insert करना है, तो वो कैसे होगा, यहाँ पे इस रिकॉर्ड के बाद लगाओ कॉमा और आओ नीचे, ठीक है। और यहाँ पे आप अगेन आपका दूसरा रिकॉर्ड insert कर सकते हो, वो भी आपको इन ब्रैकेट्स ही डालना होगा, ठीक है। तो मैं इस रिकॉर्ड को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अगेन आपको तीसरा रिकॉर्ड यहाँ पे insert करना है, तो अगेन कॉमा लगाओ, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे डालता हूँ नीचे। ओके, पेस्ट कर देते हैं। तो अब अगर मैं इस क्वेरी को फायर करूँगा तो क्या होगा, ये तीनों रिकॉर्ड जो है वो एक साथ टेबल के अंदर insert हो जाएंगे। मतलब कि मुझे तीन अलग-अलग insert statement लिखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, एक बार करके देख लेते हैं। कंट्रोल शिफ्ट एंटर। ओके, देखो थ्री रोज अफेक्टेड लिख के आ रहा है। ठीक है, अब इस क्वेरी को फायर कर लेते हैं। ओके ओके फेचिंग आ रहा है। देखो यहाँ पे ऊपर तीन रोज ऐड हो चुकी है, तीन रिकॉर्ड्स ऐड हो चुके हैं। अंकुश, संकेत, आदित्य। ठीक है, सबसे पहले वाला जो रिकॉर्ड आपने लिखा होगा ना वो सबसे पहले एंटर होगा, सबसे पहले insert होगा, उसके बाद दूसरा, उसके बाद तीसरा। राइट, काफ़ी आसान है ना। आप मल्टीपल रिकॉर्ड्स भी एक साथ insert कर सकते हो। ठीक है, इसके लिए आपको अलग-अलग insert statement डालने की ज़रूरत नहीं है। राइट, सो आज के लिए इतना ही। अगर कुछ डाउट हो तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और इस SQL फाइल और व्हाइट बोर्ड दोनों को मैं डाल दूंगा गूगल ड्राइव के ऊपर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप डाउनलोड कर सकते हो। So that's it for today. अगर आपने अभी तक मेरी SQL की सीरीज चेक नहीं करी तो चेक कर सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मैंने बहुत सारे कंसेप्ट्स बहुत ही आसान शब्दों में समझाए हुए हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आती हो तो लाइक कर लो, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए see you, have a good day and bye bye.